वेलकम टू हम हराष्टा इंजिनरिक अकडमी लास्ट के कुछ लेक्चर हमने सिंपल इंटीग्रेशन के निम्रीकल सॉल किये थे जितने भी निम्रीकल हमने सॉल किये जो स्टैंडर्ड फॉर्मुला के बेस के ऊपर थे लेकिन आज जो हम लोग निम्रीकल सॉल करने वाले है कंपोजिट इंटीग्रेशन के मतलब यहां पर जो आपका स्टैंडर्ड फॉर्मुला है उसको यहां पर थोड़ा सा मॉडिफाय करना पड़ेगा अल्यड़ी आपको मालूम है हमने कंपोजिट डेरिवटिव के निम्रीकल सॉल किये वैसे यहां पर थोड़ा सा आपको हमें आगे करना है जो इंट्य of question 1 देखिए अल्रेडी आपको मालू में composite derivative हमने solve किया था तो वहां पर हमने क्या किया था standard formula को modify किया था तो वहां पर हमने क्या किया था जो function of x था उसे multiply किया था डीवाइड एक्स आप इंटू function of x तो यहां integration आप structure Tir tasty dog reflection iOS क्या है at least 10 दें डॉस्ट एक्स प्लघ्रेशन इंटराओ इंटिफ्ए यहां पर ध्यान से दिख्या है यहां के एक्स इस साथ क्या है तु ए तुसे हम लोग किया बोलेंगे फंक्शन ऑप मतलब उसे बोलेंगे composite यहाँ पर दो आपके इंटीग्रेशन है एक इंटीग्रेशन और एक आपका यहाँ पर डिरियोटिव आता है इसे हम लोग क्या बोलते है एटीग्रेशन में तेरीवटिव को डिवाइड करना है व्हलते हैं प्लस टिव आतीग्रेशन में प्लसंटिव करते यहाँ पर इंटीग्रेशन में derivative को डिवाइड करना है देखिए ए रस टू फंक्शन आफ एक्स डिवाइड बाइ डिवाइड एक्स आप इन्टू फंक्शन आफ एक्स अपका स्टैंडर्ट फॉर्मला यहां पर हमने इसे इसे उसे मौडिफाइड किया वह नाम क्या दिया फंक्शन आफ एक्स देखिए जो स्टैंडर्ट फॉर्मला को अच्छी तरह प्रिपेर करना है जितने भी कमपोजिट के फॉर्मला जहां इसीली बाना सकते हों तो हम लोग को of question 1 का solution क्या दिया है i is equal to integration of e raise to 2x dx integration of e raise to 2x dx देखिए 2x को क्या जुन करेंगे function of x तो e raise to function of x divided x of function of x plus c तो यहापे क्या होगा e raise to 2x divided x of 2x plus c देखिए e raise to function of x divided x of function of x तो यहापे आपका e raise to 2x वैसे का वैसा तू कॉंस्टान्ट उचे साइड में रख दिया देखिए अपका वैसे का वैसे आपका फाइनल आंसर आएगा e raise to 2x टू इन्ट वन टू प्लस सी होगे आपका फाइनल आंसर देखिए इंदम simple numerical है यहापे सिर्फ थोड़ा सा modification आपको करना है आपको जो कर standard formula आ रहे है तो आप इजीली modification कर सकते हो हम लोग question no.2 को solve करेंगे question no.2 में भी same है solution question no.2 का i is equal to e raise to 2x plus 1 upon 1 plus x square dx आप सबसे बहले bracket open करेंगे i is equal to integration of e raise to 2x dx plus integration of 1 upon 1 plus x square dx देखिए same e raise to 2x तो यहाँ पर हमें composite integration यूज़ करना पड़ेगा देखिए अगर सिर्फ e raise to x होथा आपको डारेक्लिक सकते थे integration आप e raise to x क्या होगा e raise to x plus c लेकिन यहाँ पर क्या है 2x है जैसे ही pronounce solve क्या हो इसे यहाँ पर answer आएगा यहाँ पर आपका answer क्या आएगा e raise to 2x by 2 देखिए e raise to 2x dx और लेडिया हमने यहाँ पर solve किया है तो answer क्या आएगा e raise to 2x by 2 बात यहाँ प्लस c है लेकिन x से जादा आगर integration है तो हम लोग at the end c लिखते है constant लिखते है तो यहाँ पर देखिए इस cancer तो मिल गया plus integration आप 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 आपका final answer देखिए तो simple numerical है और चारो numerical आपके exam में पूछे गए तो इसका answer आप note कर लीजिए देन हम लोग आगे के 2 numerical continue करेंगे देन next वाले numerical हम लोग continue करेंगे देखिए question number 3 में क्या दिया है evaluate integration of 1 upon 3x plus 5 dx तो थर्ड का solution evaluate integration of 1 upon 3x plus 5 dx तो यहां पर ध्यान से देखिए आपका standard formula क्या है integration of 1 upon x dx लेकिन यहां पर देखिए यहां पर x आके लाए गया लेकिन यहां पर x के साथ क्या है 3x plus 5 है 1 upon 3x plus 5 तो उसे हम लोग क्या दूब पोलेंगे composite integration इसे क्या बोलेंगे composite integration और शिना चीवरेशह से Ti integration है 1 by x तो हम लोग डारेक्क्ली लिख सकते थे log x plus c लेकिन हैं यहां पर देखिए 1 यहां पे मैं formula त्यार करता हूं 1 upon function of x dx तो यहां पे क्या होगा x के जग़र क्या लिखना है function of x तो यहां पर क्या होगा log function of x divide में d by dx of function of x plus c देखिए ध्यान दिजे हम लोग डे रोट्व में क्या करते माल्टीपलाइ करते दों इंतिकरेशन वे क्या करना है हमाने Jew अपन function of x log function of x into d y dx of function of x 3x plus 5 plus c log 3x plus 5 आपका वैसे का वैसा आपे ब्रैकेट ओपन करेंगे डी बाइड एकस अफ थी एकस प्लस दी बाइड एकस आफ फाइव तो आगे कंटिन्यू करेंगे आई इस इक्वल टू इंटिग्रेशन लॉग थी एकस प्लस फाई का वैसे का वैसा अथ री कॉस्टन विश्था साइड में रख दिया डी पाई एकस चाने रूट टोगा वन फ्रस एन डी वाइड एकस फायू फायू का दिरूट गाता है जीरो आई इस उक्वल टॉट अपका हाई जिरो अबाएड और फाया लॉग हो गया आपका final answer बाद में plus C plus C कि इसका अंसर आपको नोट कर लीजिए हम लोग question number 4 को solve करेंगे then question number 4 को solve करेंगे देखिए question number 4 में क्या दिया है evaluate integration of dx upon 2x plus 11 same question है जैसे question number 3 था वह इसे solve करना है यहां पर यहां पर 3x plus 5 था यहां पर 2x plus 11 आप खुद भी इसे try कर सकते हो फिर भी मैं आपको यहां पर solve करके दे रहा हूं question number 4 आप खुद इसे try कीजिए और answer आप cross check कीजिए मैं यहां पर solve करके दे रहा हूं question number 4 का solution evaluate integration of 1 upon 2x plus 11 dx into 1 क्या होगा dx तो same आपका equation बन रहा है dx upon 2x plus 11 तो यहां पर ध्यान से देखिए आपका standard formula क्या है integration of 1 upon x dx integration of 1 upon x dx लेकिन यहां पर क्या है 1 upon 2x plus 11 तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे composite integration तो इसे हम लोग क्या जुम करेंगे function of x integration of 1 upon function of x dx is equal to log function of x divided by d by dx of function of x plus c तो यहां पर 2x plus 11 अपका क्या है function of x यहां पर क्या होगा log function of x मतलब 2x plus 11 divided by d by dx of 2x plus 11 plus c log function of x d by dx of function of x log 2x plus 11 अपका वैसे का वैसे यहां यहां पर bracket open करेंगे डीवाइड एक्स ओप 2x plus डीवाइड एक्स अप 11 प्लस यह अपका वैसे का वैसा आई integration is equal to log 2x plus 11 अपका वैसे का वैसा डीवाइड बाइड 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 रख दिया डीवाइड एक्स अब एक्स का डेरीटू क्या है वन डीवाइड एक्स 11 एनी कॉंसे डेरीटू क्या होता है जीरो इलेवन का डेरीटू क्या है जीरो तो अपका फाइनल अंसर क्या है लॉग 2x प्लस 11 डीवाइड बाइड बाइड टू इन्टू बन क्या होगा टू प्लस जिरो क्या होगा टू प्लस सी अपका फाइनल अंसर लॉग 2x प्लस 11 डीवाइड बाइड बाइड टू प्लस सी देखें इदम सिंपल न्युम्रिकल है कंपोजिट इंटिग्रेशन के हम लोग इतने न्युम्रिकल सौल करेंगे जैसे से हम लोग आगे के मेथड सौल करेंगे तो यहां पर आपको नंबर आप प्रॉब्लेम प ट्रिगनोमेट्रिक फंक्शन और पार्शियल फ्रैक्शन उसके न्युम्रिकल हम लोग सौल करेंगे अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगता है मैं जो आपको पड़ादा हुओ समझ में आ रहा है तो चैनल को लाइक शेर आए सब्सक्राइब कीजिए एस साइड में जो